हेलो दोस्तो आज हम बात करेंगे किलिरिना एंटी एकने किरिम के बारे में किलिरिना एंटी एकने किरिम है किलिरिना किरिम के कॉम्पोजीशन क्या है किलिरिना किरिम के साइड एफेक्ट क्या है कैसे इसको यूज करना है कितने टाइम तक इसको यूज करना है वो सब आज इ इसकी पैकिंग रहती है 30 ग्राम की इसकी MRP रहती है 160 रुपे जो मार्केट में असानी से मिल जाती है दोस्तों हिमाल्य के लिए एंटी एक्ने किरिम जो है हो गया दोस्तों कुमारी कुमारी ट्रेट करती है इंजीन वगयरा हो जाती है यह और बरगारा हो जाता कर लगजाता यह इंसेक्ट वीड को कीड़ा काट लेता तो उसके निशान वगयरा को या जखम वगयरा को ठीक करने में मदद करता एंड एक्जीमा वगएरा की परिशानी को ठीक करने में मदद करता एंटी इंफ्लामेटरी प्रोपर्टी होती है एंटी माइक्रोवियल प्रोपर्टी होती है एंटी सैप्टिक होती है एंड बोल्ड हीलिंग प्रोपर्टी होती है जखम को जल्दी भनने में मदद करता एकने एलर्जी वगारा की परेशानी को इसकी इलर्जी वगएरा की परिशानी को ठीक करने में मदद करता दोस्तो किलेरिना किरिम के कोई side effect नहीं होते हैं ये safe रहता है कुछ लोगों में जो है हलकी redness वगएरा देखने को मिलती है वैसे इसको कोई side effect नहीं है इसको normally use कर सकते हैं दोस्तो किलेरिना किरिम के use क्या है वो जान लेते हैं ये acne and pimple की परिशानी को दूर करने के लिए use किया जाता है इसकार वगएरा हो जाते हैं एकने की वज़े से जो इसकार हो जाते हैं हमारे face पर उसको ठीक करने में मदद करता antiseptic होता है, antioxidant होता antimicrobial property होती है इसकी wound healing हमारे घावों को भणने में मदद करता है जो हमारी skin dead हो जाती है या skin को repair करने में मदद करता है दोस्तो किलेरिना जो है acne vulgaris और acne rocesia दोनों ही परिशानियों बहुत अच्छा result देता है दोस्तो किलेरिना किरिम को कैसे apply करें वो जान लेते हैं दोस्तो किलेरिना किरिम को apply करने से पहले अपने face को और neck को अच्छे से clean कर लेना किलेरिना anti acne face boss आता है जिससे हमें अपने face को अच्छे से clean कर लेना उसके बाद जो acne lesions है यानि महासों के घाव वाला एरिया जो है उस पर और इंफ्लमेशन जो हो रखी है हमाले फेस पर उस एरिया पर हमें दिन में दो बार यूज़ करना है किरिम को तब तक अपलाई करना जब तक घाव और एकने पूरी तरह से ठीक ना हो जाएं कम से कम चार हट उसकरना है इसको लोंग टाइम भी यूज़ कर सकते हैं कोई साइड इफेक्ट नहीं है लेकिन अपने डोक्टर की सला अनुसार ही इसको यूज़ करें खुछ से यूज़ नहीं करें दोस्तों मुझे उमीद है ये वीडियो आपको बहुत पसंद आयोगी इस वीडियो से आपको बहुत कु किने को मिला होगा दोस्तों वीडियो को लाइक करें शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन दावाना ना भूलें जिससे नेश्ट वीडियो आने पर आपको नोटिफिकरिशन मिल सके थैंक यू थैंक यू सो मुझ